दोस्तों बात करने वाले हैं एविएशन सेक्टर से बिलोंग करती हैं दो कंपनियां indigo और SpiceJet. देखिए जिस तरीके से लगातार अच्छा खासा रुझान आपको indigo के अंदर देखने को मिला और अब share price लगभग उन्नीस सौ चौहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँ कि SpiceJet के अंदर भी कुछ गिरावट वाले लेवल हम लोग को देखने को मिले थे, नीचे के लेवल से कुछ तेज़ी भी देखने को मिली, लेकिन फिलहाल की डेट में लगभग पचहत्तर रुपये के आसपास है। काफ़ी सारे निवेशक इसके अंदर माल डालकर छोड़े हुए हैं और उम्मीद करते हैं कि आगे अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिले और ये स्टॉक जो है हम लोग को ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आए। खैर अगर देखा जाए तो पिछले तीन महीने में ओवरऑल लगभग ग्यारह परसेंट के आसपास हमें तेज़ी indigo के अंदर देखने को मिली और SpiceJet की अगर बात करें तो पाँच परसेंट का अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल चुका है। अब देखिए मैं आपको बताना चाहूँ कि कई बार क्या होता है कि बाज़ार के अंदर खबरें हम लोग को बाद में प्राप्त होती हैं और रिएक्शन आपको स्टॉक के अंदर पहले ही दिखना स्टार्ट हो जाता है और हुआ भी इसी तरीके से स्टॉक के अंदर जो ऊपर के लेवल देखने को मिले थे और स्टॉक के अंदर जो हम लोग को गिरावट देखने को मिली, इसके पीछे एक बड़ी खबर निकल के आई। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँ कि जो टरबाइन ऑयल है उसकी कीमतों के अंदर वृद्धि कर दी गई है। तो एक लेटेस्ट खबर हम लोग को प्राप्त हो रही है जिसका रिएक्शन आज के दिन हमें स्टॉक मार्केट के अंदर देखने को मिल सकता है। प्रमुख रूप से जो ये दो कंपनियां दिखाई दे रही इनके अंदर प्रभाव देखने को मिल सकता है। अब ये भी हो सकता है कि जिस तरीके से लगातार गिरावट हमें देखने को मिल रही थी तो हो सकता है कि प्राइस एडजस्ट हो चुका हो, तो यहाँ से ऊपर के लेवल भी इन दोनों ही कंपनियों के अंदर देखने को मिल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो फिलहाल की डेट में फ्यूल की कीमतों के अंदर वृद्धि देखने को मिल रही है तो ओवरऑल अगर एक महीने का देखें तो लगभग नौ परसेंट के आसपास हमें इसके अंदर वृद्धि देखने को मिल चुकी है और अगर एक साल की देखें ओवरऑल तो लगभग अस्सी परसेंट की हमें इसके अंदर वृद्धि देखने को मिल चुकी है। तो देखिए खबरों का बाजार है, रिएक्शन हमें स्टॉक मार्केट के अंदर देखने को मिलता है, तो उसी के हिसाब से थोड़ा सा अवेयर रहें। और जिस तरीके से लॉन्ग टर्म में लगातार indigo ने अब तक हमें अच्छा खासा प्रदर्शन करके दिया है, आगे भी उम्मीद कर सकते हैं कि indigo के अंदर अच्छे खासे लेवल देखने को मिले। और रही बात SpiceJet की, तो दोस्तों कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में जिस तरीके से ये कुछ गिनी चुनी कंपनियां दिखाई दे रही हैं जो कि एविएशन सेक्टर से बिलोंग करती हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि कम से कम सौ रुपये से नीचे का तो ये शेयर है ही नहीं। सौ सौ रुपये से ऊपर के लेवल आपको इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म में जरूर देखने को मिलेंगे। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.